दोस्तों, इस कहानी में कुछ कुछ जगह पास्ट के सीन बाद में दिखाए गए हैं। हम एक्सप्लेनेशन को आसान बनाने के लिए इस कहानी को बिल्कुल क्रम से समझेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको मिले। धन्यवाद। तो दोस्तों, मेरा नाम है रवि सिंह। आइए शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। फिल्म की शुरुआत में हमें टैमी को दिखाया जाता है। टैमी को घूमने का बहुत शौक होता है। वो जगह जगह पर घूमने जाती है। एक दिन टैमी अपनी दोस्त के साथ बोट साफ कर रही थी, तभी रिचर्ड आता है। रिचर्ड उन दोनों से बोलता है, क्या तुम दोनों मेरी बोट को किनारे लगाने में मेरी मदद करोगी? वे दोनों उसकी मदद करने लगती हैं। सुबह टैमी रिचर्ड के पास आती है। रिचर्ड बोलता है, क्या तुम मछली खाओगी? टैमी बोलती है, मैं वेजिटेरियन हूँ, मैं मांस नहीं खाती। रिचर्ड बोलता है, मैं वेजिटेरियन खाना भी बहुत अच्छा बनाता हूँ, तो क्या तुम मेरे साथ डिनर पर चलोगी? टैमी हाँ बोल देती है। शाम को टैमी उसकी बोट पर डिनर करने जाती है। टैमी बोलती है, तुम तो कई जगह घूम चुके हो, ये बोट तुम्हें कहाँ से मिली? रिचर्ड बोलता है, ये बोट मैंने खुद बनाई है। टैमी बोलता है, तुम्हें अकेले सैर करना कैसा लगता है? रिचर्ड बोलता है, एकदम बेकार, बिल्कुल मज़ा नहीं आता। टैमी बोलती है, अगर तुम्हें मज़ा नहीं आता तो करते क्यों हो? रिचर्ड बोलता है, ये एक एहसास है जिसे मैं बयां नहीं कर पाऊँगा, ये सब करने में मुझे खुशी मिलती है। आगे रिचर्ड बोलता है, क्या तुम इसके साथ घूमना चाहोगी? टैमी हाँ बोल देती है। अगली सुबह वो रिचर्ड के साथ सैर करने जाती है। टैमी खूब एंजॉय करती है। वे लोग वापस आने के बाद किस करते हैं। इसके बाद रिचर्ड उसे ड्रेस देता है और उसे घुमाने ले जाता है। वे लोग डिनर करते हैं। रिचर्ड उसे उसकी लाइफ के बारे में पूछता है। टैमी बोलती है, मेरा जब जन्म हुआ तब मेरी माँ सिर्फ पंद्रह साल की थी। मेरी माँ बचपन में ही प्रेग्नेंट हो गई थी। तब मेरे दादा दादी ने ही मुझे पाला। इसके बाद वे दोनों डांस करते हैं और किस भी करते हैं। रिचर्ड बोलता है, मेरे साथ पूरी दुनिया घूमोगी? टैमी हाँ बोल देती है। अगली सुबह रिचर्ड के दोस्त आते हैं। वे बोलते हैं, हमें लंदन जाना है, इसके लिए हम तुम्हें दस हज़ार डॉलर देंगे। टैमी बोलती है, मैं उस जगह नहीं जाना चाहती, वहाँ मेरा घर है, मैं उस दिशा में नहीं जाना चाहती। रिचर्ड बोलता है, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं भी नहीं जाऊंगा, मैं तुम्हारे बिना कहीं नहीं जाऊंगा। टैमी उसके साथ चलने के लिए राज़ी हो जाती है। वे लोग उसे वहां छोड़ देते हैं और वापस आने लगते हैं। वहां से सूरज दिख रहा था। टैमी उसे देखकर बोलती है, कितना लाल सूरज है। रिचर्ड बोलता है, ढलता सूरज लाल नहीं गुलाबी रंग का होता है। वे लोग वहां पर खूब बातें करते हैं। रिचर्ड उसे गाना भी सुनाता है। रिचर्ड उसे प्रपोज करता है और बोलता है, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी गुजारूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
टैमी हाँ बोल देती है और वे सो जाते हैं। सुबह वे जागते हैं तो तेज हवा चल रही थी। रिचर्ड बोलता है, तेज तूफान आने वाला है, अब हमारा बचना मुश्किल है। टैमी बोलती है, हम दूसरी दिशा में चलते हैं, हम उस तरफ चलते हैं जिस दिशा में हवा चल रही है। वे लोग नाव को मोड़ने लगते हैं, तभी भयंकर तूफान आ जाता है। वे लोग डर जाते हैं। भयंकर तूफान के कारण बोट जोर जोर से हिलने लगती है। तब रिचर्ड टैमी को बोट के निचले हिस्से में जाने को बोलता है। टैमी उसे छोड़कर नहीं जाना चाहती, लेकिन रिचर्ड उसे ज़बरदस्ती नीचे भेज देता है। तभी और भयंकर तूफान आ जाता है, जिससे रिचर्ड समुद्र में चला जाता है। जब तूफान थम जाता है तो टैमी देखती है कि पूरी बोट में पानी भर चुका है। वो रिचर्ड को पुकारती है और ऊपर जाने लगती है। वो ऊपर जाती है तो रिचर्ड उसे कहीं नहीं दिखता। वो घबरा जाती है। वो रेडियो से संदेश भेजने की कोशिश करती है, लेकिन उसका रेडियो ख़राब हो चुका था। तब वो दूरबीन की मदद से समुद्र में देखने लगती है। तभी उसे समुद्र में छोटी बोट पर रिचर्ड दिख जाता है। वो अपनी बोट को चालू करने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी बोट चालू नहीं होती। तब वो समुद्र में कूद जाती है और रिचर्ड के पास जाने लगती है। तभी उसकी बोट दूर जाने लगती है। वो वापस बोट पर आ जाती है और बोट के पानी को ट्यूब की मदद से निकालती है, जिससे बोट का वजन हल्का हो जाता है और वो बोट को रिचर्ड के पास ले जाने लगती है। उसके पास पहुंचकर वो अपनी कमर में रस्सी बांधती है और पानी में कूद जाती है। वो रिचर्ड के पास पहुंचती है तो रिचर्ड जिंदा होता है। वो उसे पकड़कर बड़ी मुश्किल से बोट के ऊपर ले आती है, लेकिन रिचर्ड को बहुत चोट लगी होती है। उसके पैर में घाव होता है, उसकी पसली भी टूट जाती है। टैमी बोलती है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम चिंता मत करो। टैमी उसके सीने पर सिर रखकर बहुत रोती है। इसके बाद वो उसके पैर को हड्डी को जोड़ने के लिए उसके पैर के चारों तरफ लकड़ियां बांध देती है। रिचर्ड को बहुत दर्द होता है। टैमी उसे किस करती है। रिचर्ड बोलता है, अब तुम इस बोट को चलाओ, अगर तुम ठान लो तो कुछ भी कर सकती हो। टैमी बोलती है, हम लोग उत्तरी दिशा में लगभग पंद्रह सौ मील दूर हैं, हम मर जाएंगे। रिचर्ड बोलता है, कुछ नहीं होगा, तुम हिम्मत मत हारो। इसके बाद टैमी बोट को चलाने लगती है। वो नीचे से खाना लेकर आती है। रिचर्ड बोलता है, बस इतना ही खाना बचा है। टैमी बोलती है, हाँ इतना ही बचा है। इसके बाद वे खाना खाते हैं। तभी बोट के नीचे कपड़ा चिपक जाता है। टैमी उसे छुड़ाने के लिए जाती है और बड़ी मुश्किल से कपड़े को हटा पाती है। अगले दिन वो रिचर्ड के शरीर पर दवाई लगाती है। रिचर्ड को बहुत दर्द होता है। अब इनका पानी भी खत्म हो जाता है। टैमी बोलती है, हमारा खाना भी खत्म होने वाला है। रिचर्ड बोलता है, तुम खाने के लिए मछली को पकड़ सकती हो। टैमी बोलती है, मैं वेजिटेरियन हूँ, मैं उन्हें नहीं मार सकती। रिचर्ड बोलता है, मेरी पसली टूट गई है, मेरे पैर में दर्द है, हम इस खाने से अपने घर नहीं जा सकते, मैं तुम पर बोझ हूँ। इसके बाद टैमी मछली पकड़ने चली जाती है, लेकिन वो मछली को नहीं पकड़ पाती। वो ऊपर आकर बोलती है, मैं ये नहीं कर सकती, बहुत मुश्किल है।
तभी वहाँ पर बारिश होने लगती है। टैमी बहुत खुश होती है। वो बहुत सारा पानी इकट्ठा करती है। वो बोट के निचले हिस्से में आती है तो उसे एक बॉक्स के अंदर शराब की बोतलें मिलती हैं। वे दोनों शराब पीते हैं और पार्टी करते हैं। टैमी रिचर्ड के लिए गाना भी गाती है। रिचर्ड बोलता है, काश तुम मुझे मिली न होती तो तुम इस परेशानी में ना होती। टैमी बोलती है, फिर तुम कभी मेरी यादों में नहीं होते, मुझे इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। रात को वे लोग सो रहे होते हैं। तभी टैमी को जहाज़ दिखता है। वो चिल्लाती है और फायर भी करती है, लेकिन वो जहाज़ सीधा निकला चला जाता है। टैमी बहुत रोती है। रिचर्ड बोलता है, हाँ शायद हम यहीं मर जाएंगे, हम रास्ता भटक गए हैं। टैमी बोलती है, कह दो कि ये सब झूठ है, हम शायद मर चुके हैं। रिचर्ड बोलता है, हम थक गए हैं, प्यासे हैं, परेशान हैं, लेकिन हम मरे नहीं हैं। दो दिन बाद टैमी उसे जगाती है और उसका इलाज करती है, पानी भी पिलाती है। रिचर्ड बोलता है, तुमने मुझे सारी रात सोने दिया। टैमी बोलती है, तुम दो दिन से सो रहे हो, हम जल्द ही किनारे पर पहुंचने वाले हैं, सिर्फ उनहत्तर मील ही बाकी बचे हैं, मैं अब असली नाविक बन गई हूँ। शाम को वो उसे सूरज को दिखाती है और बोलती है, देखो गुलाबी सूरज। रिचर्ड बोलता है, ये लाल सूरज है। टैमी बोलती है, पहले मैं लाल सूरज कहती थी, क्या तुम मेरी बात मान रहे हो? कुछ देर बाद वो रिचर्ड को देखती है तो रिचर्ड को तेज बुखार होता है। वो बोलती है, तुम्हारा बदन तो बुखार से तप रहा है, मैं तुम्हारे लिए छत बनाऊंगी। इसके बाद वो ऊपर से कपड़ा डाल देती है और बोलती है, जब मैं छोटी थी तब मेरे पिता दादाजी के घर मुझसे मिलने आते थे। मैं उन्हें देखकर बहुत खुश होती थी क्योंकि वो मेरे लिए सबसे अच्छे इंसान थे। वो मुझे आइसक्रीम भी खिलाने ले जाते थे। अगली सुबह वो गायब हो जाते थे। हमें नहीं पता था कि वो कहाँ चले जाते थे। लेकिन जब मैं दस साल की हो गई तब मेरे दादा दादी ने उन्हें घर में घुसने से मना कर दिया, जिससे वे बहुत गुस्सा होते थे और चिल्लाते भी थे, चीखते थे। मैंने ऐसी बातें सुनी हैं जो बहुत सी लड़कियों को नहीं सुनना चाहिए। लेकिन जब ये होता था तब मैं बाथरूम में चली जाती थी। मैं दरवाज़ा लॉक करके अपने ऊपर कपड़ा डाल लेती थी और यही सोचती थी कि मैं किसी और दुनिया में हूँ। अभी भी हम यही कर सकते हैं, हम ये सोच सकते हैं कि हम किसी दूसरी दुनिया में हैं और वे सो जाती हैं। सुबह रिचर्ड बोलता है, टैमी उठ जाओ, सुबह हो गई है। टैमी बोलती है, रिचर्ड अब मैं तुम्हें जाने दूंगी। रिचर्ड मैं तुम्हें हमेशा प्यार करूंगी। और रिचर्ड गायब हो जाता है। दरअसल रिचर्ड टैमी की यादों में था। वो तो तभी मर गया था जब पहले तूफान में वो समुद्र में चला गया था। टैमी को तो वो कभी मिला ही नहीं था, वो सिर्फ उसकी यादों में था। कई दिनों से भूखे रहने के कारण उसे भ्रम हो रहा था। इसके बाद वो उठती है और समुद्र में से मछली पकड़ती है और उसे खाती है। वो परेशान हो जाती है। अब उसे बोट पर इकतालीस दिन हो चुके हैं। वो परेशान होकर बैठी होती है। तभी एक चिड़िया उसके पास आती है और कुछ देर बाद वो उड़ जाती है। वो दूरबीन की सहायता से चिड़िया को देखती है तो उसे आगे जहाज़ दिखता है। वो खुश हो जाती है और हवा में फायर करती है और जहाज़ को अपने पास बुलाती है। जहाज़ के लोग उसे देख लेते हैं और सायरन बजाकर उसके पास आते हैं। वो उसे खाना देते हैं। उसकी बोट को अपने जहाज़ से बांधकर वहाँ से ले जाने लगते हैं। वहाँ पहुंचकर वो रिचर्ड की बोट को रिपेयर करती है और उसके साथ बिताए हुए पलों को याद करती है। वो बहुत रोती है। इसके बाद वो रिचर्ड को श्रद्धांजलि देती है। इसके बाद हमें असली टैमी और रिचर्ड को दिखाया जाता है। रिचर्ड की मृत्यु तैंतीस वर्ष की आयु में हो गई थी। टैमी इकतालीस दिनों तक समुद्र में फंसी रही। इसी के साथ ये फिल्म यहीं पर ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आपको हमारी पेशकश कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।